आस्मान पूरी तरह साफ है और क्रिकेट मैच के लिए पूरी तरह पर्फेक्ट पिछ एकदम हरा है अभी अभी थोड़ी घास है ओपनिंग बोलर्स को इसका फाइदा उठा कर जल्दी कुछ विकेट्स लेने होंगे टॉस के लिए बुलाया गया है और ये रहा हिट्स पहले हम बॉलिंग करेंगे हम उमीद कर रहे हैं कि पारी की शुरुवात में पिछ बॉलर्स की मदद करेंगे उच्छा से भरे दर्शकों से भरा स्टेडियम दोनों ही टीम पूरे फॉर्म में हैं देखते हैं कौन मैच जीतता है पावर प्ले वर्वर्स की दवरान बैच जीतता है बॉलिंग करने के लिए तयार कुछ अलग करने के कोशिश ये देखना होगा कि इन चेंजर से वो क्या हासिल कर पाते हैं फिल्डर ने बढ़िया सोजबूर से काम लिया दो रन क्या बात है पहला रन मुश्किल से तो ले लिया लेकिन दूसरा रन बहुत तेजी से लिया उन्होंने इस बार ओर दी विकेट बॉल करने का फैसला किया है कुछ नया करने के लिए असानी से बैट कुछ चू जाती इन हालात में डॉट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है इस ब्रिलियंट उसने पूरे परफेक्शन के साथ स्ट्रीट ड्राइव खेला बैट्समेन की अच्छी सूजबूज एक रन लेने में काम्याब बॉलिंग करने के लिए तयार कुछ अलग करने की कोशिश फिल्डर ने गेन को आते देख लिया फिल्ड में अच्छी कोशिश आह डिल्वरी के कारण इसे चोट लगी वो फैसला नहीं कर पाया के शॉट खेले या गेन कुछ जाने दे इस डिल्वरी के साथ वोवर की समाप्ती बडले बाजों का रन रेट कम करने के लिए ही मीडियम पेसर का इस्तमाल कर रहे हैं बॉलिंग करने के लिए तयार कुछ अलग करने की कोशिश बल्ले बाज की ये सोची समझी रन नीती थी और लेट साइट की तरफ खेला अच्छी रन निंग अराम से क्रीस के अंदर वापसी उन्होंने इस बार ओवर दी विकेट बॉल करने का फैसला किया है कुछ नया करने के लिए फिल्डर ने बढ़िया सोच भूच से काम लिया अच्छी रन निंग अराम से क्रीस के अंदर वापसी बॉलर ने यहां कुछ नयापन लाने की कोशिश की है फिल्डर्स मैदान में अपनी तैयारी कर रहे हैं गेंज फिल्डर्स कुछ चीरते हुए निकल गई बॉल बैट के बीच लगी और उसने आउन ड्राइव कर दिया फिल्डर का शांदार प्रदर्शन रन बचाने के लिए तेजी से थ्रो किया बॉलर्ण में बैट्समेन को इस डिलिवरी से माद दी इन हालात में डॉट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है बल्ले बाज ने कलाई का अच्छा इस्तमाल किया और लिक साइट की तरफ मोड़ा बैट्समेन की अच्छी सूजबूज एक रन लेने में काम्याब अब गेन बाजी करने के लिए मीडियम पेसर खुटा रहा है फिल्डर्स की शांदार फिल्डिंग देखने को मिली दो रन क्या बात है पहला रन मुश्किल से तो ले लिया लेकिन दूसरा रन बहुत तेजी से लिया उनका अर्द शतक देकर बहुत खुशी हो रही है जबर्दर शॉट से भरी पारी ज्यादा रन्स के लिए वो बॉल को ऑन साइट पर फ्लिक करते हुए उन्होंने ऑन साइट के तरह बड़ी आसानी से खेला ऐसा लगा कि कोई मेहनेत ही नहीं कि लिए बैट्समिन की अच्छी सूजबूज एक रन लेने में काम्याब ला जवाब फिल्डिंग बैट्समिन रन लेने में नाकाम अमपर ने मौंक का खरीच कर दिया निराशा से भरे फिल्डर्स के नजरे फिल्डर्स की तरफ से अच्छी कोशिश बैट्समिन को रोकने के लिए यही जोजखाईम रखना होगा क्लीन बॉल्ड बैट्समिन को बाहर का रास्ता दिखा दिया उन्हें अपनी रन नीती बनाए रखना है बिना विकेट्स खोए अब गेन बाजी करने के लिए मीडियम पेसर को उता रहा है उन्होंने इस बार ओर दिखेट बॉल करने का फैसला किया है कुछ नया करने के लिए खुबसूरत कीपिंग अरे ये क्या हुआ बाल उपर से चली गई लाजवाब फिल्डिंग बैट्समेन रन लेने में नाकाम इन हालात में डॉट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है फिल्डर ने गेंड को आते देख लिया फिल्ड में अच्छी कोशिश एक छोटी सी गलती से गेंड शरीर पर लग सकती थी फिल्डिंग टीम विचार कर रही है हम पर नाटाउट के थाएब वो बॉल को बड़े गोर से देखा और मैदान के तरफ सीधे हिट किया बल्लेबास की ये सोची समझी रन नीती थी और लेक्ट साइट के तरफ खेला अच्छी रननिंग अराम से क्रीस के अंदर वापसी बल्लेबासों का रन रेट कम करने के लिए ही मीडियम पेसर का इस्तमाल कर रहे हैं बल्ल बैट के बीच लगी और उसने आउन ड्राइव कर दिया दो रन्ड क्या बात है पहला रन्ड मुश्किल से तो ले लिया लेकिन दूसरा रन्ड बहुत तेजी से लिया खुबसूरत कीपिंग गेंड एक सकिंड में गाइब हो गई बालर का रन अप क्रीज तक ना काफी बैटिंग टीम को एक्स्टार रन तीर निशाने पर सही शॉट और ये रहा सिक्सर बल्ले बास की तरफ से शांदार हिट छे रन बहुत बढ़िया सिक्सर शांदार बाल बेल्ज की धचियां उड़ गई बहुत खुब पच्चास रन बनाने का अच्छा मौका था लेकिन ऐसा नहीं हुआ वाह क्या शॉट है दर्शक दिवाने हो रहे हैं बॉन अब स्टैंड की तरफ उठी भी जा रही है बाल आसानी से पार करने वाला लक्ष है, फिर भी मैच का रोख किधर भी बदल सकता है फिल्डर्स मैदान में अपनी तयारी कर रहे हैं, गेंज फिल्डर्स को चीरते हुए निकल गई पारी शुरू करने का बहतरीन तरीका फिल्डर के हाथ रक्षक बन गए है ये नए बलेबास हैं, उमीद है ये टीम को बचा लेंगे आसानी से बैट को चू जाती गेंग को मैदान से उठाया एक बाउंस और फिंस के उपर रन बनाने की शुरूआत का लाजवाब तरीका बहुत ही शांदार शौट है पल्लेबास ने छक्के छुडाने वाला सिक्सर मारा आसानी से बैट को चू जाती बल्ले बाजों का रन रेट कम करने के लिए ही मीडियम पेसर का इस्तमाल कर रहे है अफो बाल बाल बचे इन हालात में डॉट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है गेन को सीधा स्टैंड तक पहुंचा दिया लगता है यह बहुत बड़ा शौट है वाह क्या शौट है दर्शक दिवाने हो रहे है अब उठा दिया सिखसर के लिए बोड़े शौट फिल्डर बाल पकड़ने के लिए तयार हो रहा है गेन फिल्डर को चीटते हुए निकल गई क्रीश पर बलेबास के तरफ से बड़ी चूट इस तरह आउट होते तो बहुत बुरा होता है एक स्विंग और एक मिस बैच्मन की खिसमत ने साथ दिया लगता है यह वोवर गेन बास के लिए भारी पड़ेगा गेन को मैदान से उठाया आगे होकर ओन साइट के तरफ बढ़ा दिया ऐसे में कुछ नया करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए यह पार्टनर्शेप बैटिंग टीम के लिए बहुत ज़रूरी है बलेबास के तरफ से शानदार हिट लगता है गेन सिक्सर की तरफ बढ़ रही है गेन को सीधा स्टैंड तक पहुंचा दिया बढ़िया शौर्ट बैट्समेन ने सही समय पर लगाया अफो बाल बाल बचे इन हालात में डॉट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है फिल्डर्स मैदान में अपनी तैयारी कर रहे हैं गेन फिल्डर्स को चीरते हुए निकल गई एक स्विंग और एक मिस्ट बैट्समेन की खिस्मन के साथ दिया लगता है ये वोवर गेन बास के लिए भारी पड़ेगा अफो बाल बाल बचे इन हालात में डॉट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है बहुत ही शांदार शॉट है ये एक लाजवाद छक्का है जबरदस शॉट इस पारी में पच्चास रन बनाने का अच्छा परदर्शन बहतरीन डेलिवरी सुपरब बाल तीरते हुए जाकर बेल्स कुड़ा दिया ये नए खिलाडी है इन्हें टीम के प्लैन को ध्यान में रखकर खेलना होगा गेन को मैदान से उठाया इस हेलिकॉप्टर हिट को अपने अंदराज में किया पारी शुरू करने का बहतरीन तरीका ऐसे आउसर पर संतुलंग खोया और अब खड़े होने के लिए जूज रहा है खुब्सूरत कीपिंग और समाप्त होते होते चार रह नौर आउटसाइट एज बॉल बिलकुल बाउंडरी लाइन चुएगा बल्ले बाजूं का रन रेट कम करने के लिए ही मीडियम पेसर का इस्तमाल कर रहे हैं अफो बाल बाल बचे इन हालात में डॉट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है समय का सही चैन नहीं किया गेंज फील्डर्स कुछ चीरते हुए निकल गई फील्डर्स कुछ चीरते हुए निकल गई पूरी तरह आउट लाग जवाब डेलिवरी उन्हें अपनी रणनीती बनाए रखना है बिना विकेट थोए फील्डर्स मैदान में अपनी तैयारी कर रहे है मैदान पर नए है कोई बात नहीं पहली बाहर पर चौका मारा एक स्विंग और एक मिस बैट्समेन की खिस्मत ने साथ दिया बल्ले बाजों का रन रेट कम करने के लिए ही मीडियम पेसर का इस्तमाल कर रहे हैं बहुत ही शांदार शौट है सोज भी नहीं सकते वैसी पावर हिटिंग वाह क्या शौट है दर्शक दिवाने हो रहे है बहुत बढ़िया इन हालात में डॉट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है अफो बाल बाल बचे फिल्डर्स मैदान में अपनी तयारी कर रहे हैं गेंज फिल्डर्स कुछ चीरते हुए निकल गई बॉलर ने लाइन से बाहर ख़दम रख दिया देखते हैं बैट्समेन को क्या मिलता है वक्त हो चला फ्री हिट का बढ़िया शौट और समाप्त होते होते चार रन और बले बास इस ओर से बहुत ही खुश होंगे अब गेन बाजी करने के लिए मीडियम पेसर को उता रहा है गेन को सीधा स्टैंड तक पहुंचा दिया बॉल अब स्टैंड की तरफ उटती हुई जा रही है खुब्सूरत कीपिंग गेन एक सेकेंड में खाइब हो गई इन हालात में डॉट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है फिल्डर का शानदार प्रदर्शन रन बचाने के लिए तेजी से थ्रो किया एक स्विंग और एक मिस बैट्समेन की खिस्मते साथ दिया फिल्डर बाल पकड़ने के लिए तैयार हो रहा है और के आखरी बाल पर चौका बहुत ही बेपकार वोवर था अब गेन बाजी के लिए जीतने वाली टीम का लाजावा प्रदर्शन रहा नतीजे देखकर उन्हें बहुत खुशी होगी प्रदर्शन बाल पकड़ने के लिए तैयार है झाल झाल झाल